ओम शांति। आज दिनांक 9 मई 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएं दी उनका मनन करेंगे। आज बाबा बोले, जिस बाप को तुमने आधा कल्प याद किया, अब उसका फरमान मिलता है तो उसे पालन करो, इससे तुम्हारी चढ़ती कला हो जाएगी। जिस बाप को आधा कल्प याद किया, उस बाप का फरमान अब मिलता है तो अब उसका पालन करो, इससे बाबा कहते तुम्हारी चढ़ती कला हो जाएगी। अर्थात संगम युग पर स्वयं भगवान इस भारत भूमि पर अवतरित होते हैं, ब्रह्मा तन का आधार लेते हैं और हम बच्चों को ब्राह्मण बनाते हैं। बाबा इस संगम युग पर एक छोटे से युग में हम बच्चों की 21 जन्मों तक की चढ़ती कला करते हैं। 21 जन्म तक हम सुख, शांति, आनंद, प्रेम, पवित्रता, गुण, ज्ञान तथा शक्तियों से भरपूर रहते हैं। वह चढ़ती कला बाबा कहते इसी संगम युग पर होती है और मैं आकर तुम बच्चों को श्रीमत देता हूँ। उस श्रीमत को तुम जितना जितना फॉलो करते हो उतना उतना तुम ऊंच पद को प्राप्त करते हो। बाबा कहते हैं, देखो, भारत की ही चढ़ती कला होती है और भारत की ही उतरती कला होती है। अभी कलयुग में भारत कितना कर्ज लेता है और सतयुग में भारत सोने की चिड़िया कहलाता है। इसीलिए कहा जाता है चढ़ती कला तेरे बहाने सबका भला। तो बाबा आते हैं, सबकी चढ़ती कला करते हैं, सबका भला करते हैं, सबको मुक्ति, जीवन मुक्ति का वर्षा देते हैं। अर्थात दुख की दुनिया से मुक्त कर सुख की दुनिया में ले जाते हैं। प्रश्न किया बाबा ने, तुम बच्चों को अपनी नेचर क्योर आपे ही करनी है, कैसे? तुम बच्चों को अपनी नेचर क्योर करनी है आपे ही, कैसे? उत्तर में बाबा बोले, एक बाप की याद में रहने और यज्ञ की प्यार से सेवा करने से नेचर क्योर हो जाती है, क्योंकि याद से आत्मा निरोगी बनती है और सेवा से अपार खुशी मिलती है। तो जो याद और सेवा में बिजी रहते हैं उनकी नेचर क्योर होती रहती है।
अर्थात अभी बाबा आकर हम बच्चों की चढ़ती कला करते हैं। तो बाबा कहते हैं, तुम विश्व के मालिक बनते हो, कैसे गुप्त बैठे हो? सिर्फ बाप को याद करना है, माला आदि फेरने की कोई बात नहीं है। बाप को याद करते तुम काम करो, अर्थात कर्मयोगी बनकर रहो। बाबा आपके यज्ञ की सेवा स्थूल सूक्ष्म दोनों हम कैसे इकट्ठे करते हैं? बाबा ने फरमान किया है, ऐसे याद करो, नेचर क्योर कराते हैं ना। तुम्हारी आत्मा क्योर होने से शरीर भी क्योर हो जाएगा। सिर्फ बाप की ही याद से तुम पतित से पावन बन जाओगे। पावन भी बनो और यज्ञ की सेवा करते रहो। सर्विस करने में बड़ी खुशी होती है। हमने इतना समय बाप की याद में रहकर काटा, अब अपने को बाबा कहते हैं याद से निरोगी बनाओ और सेवा से सुख शांति प्राप्त करो, उमंग उत्साह में रहो, क्योंकि भारत को तुम शांति और सुख का दान देते हो एक बाप की श्रीमत पर। दुनिया में आश्रम ढेर हैं, परंतु वहां कुछ भी नहीं है। उनको यह पता ही नहीं कि 21 पीढ़ी स्वर्ग का राज्य कैसे मिलता है। तो हम बच्चों को बाबा की श्रीमत है कि एक बाप की याद में रहो, याद में रहकर कर्म करो। तो बाबा कहते पतित से पावन बनते जाओगे और सेवा करोगे तो खुशी का वर्षा मिलेगा। जितना जितना हर्षित मुख अभी इस संगम पर रहेंगे उतना 21 जन्मों तक खुश रहेंगे। गीत सुनाया बाबा ने, तूने रात गवाई सोई के, दिन गवाया खाई के। अब बाबा कहते बच्चों ने गीत सुना, मालाएं फेरते फेरते युग बीत गए। कितने युग? दो युग। सतयुग और त्रेता में तो कोई माला नहीं फेरते हैं। कोई की भी बुद्धि में यह नहीं है कि हम ऊंच जाते हैं फिर नीचे आते हैं। हमारी अब चढ़ती कला होती है, अर्थात भारत की। जितनी भारतवासियों की चढ़ती कला और उतरती कला होती है उतना और कोई की भी नहीं होती, क्योंकि भारत ही भ्रष्टाचारी बनता है, भारत ही श्रेष्ठाचारी बनता है, भारत ही निर्विकारी और भारत ही विकारी बनता है। और खंडों में धर्मों और धर्मों में इतना कुछ नहीं होता, क्योंकि उन्हें पता ही नहीं होता कि 21 जन्म भारत में स्वर्ग होता है और फिर कलयुग में भारत उतना ही नरक में चला जाता है। बाबा कहते, अभी तुम राजयोग की पढ़ाई करते हो। वो लोग कहते रहते हैं कि गॉडफादर आ गया, कहाँ है? जरूर सो तो जरूर होगा ना। विनाश के लिए बॉम्ब्स भी निकल चुके हैं। जरूर बाप ही हेवन की स्थापना, हेल का विनाश कराते होंगे। यह तो नरक है ना। कितनी लड़ाई मारामारी आदि है, बहुत डर है। बच्चों को कैसे भगा कर ले जाते हैं, कितने उपद्रव होते हैं। अभी बाबा कहते, तुम जानते हो कि यह दुनिया बदल रही है, कलयुग बदल सतयुग हो रहा है। हम सतयुग की स्थापना में बाबा के मददगार बनते हैं। ब्राह्मण ही मददगार होते हैं। प्रजापिता ब्राह्मण ब्रह्मा से ब्राह्मण पैदा होते हैं। वह ब्राह्मण है कुख वंशावली। बाबा कहते, तुम हो मुख वंशावली। वह ब्रह्मा की संतान तो हो ना सके, तुमको एडॉप्ट किया जाता है। तुम ब्राह्मण हो ब्रह्मा की औलाद। प्रजापिता ब्रह्मा तो संगम पर ही हो सकता है। ब्राह्मणों सो फिर देवी देवता बनते हैं। जो ब्राह्मण बनते हैं वही देवी देवता बनते हैं। बाबा कहते, तुम हो पवित्र ऊंचे ते ऊंचे ब्राह्मण मुख वंशावली। वे ब्राह्मण होते हैं कुख वंशावली। तो बाबा कहते, वे कहते हैं ब्राह्मण देवी देवताए नमः। ब्राह्मणों को भी नमस्ते करते हैं और देवताओं को भी नमस्ते करते हैं, परंतु ब्राह्मणों को नमस्ते तब करें जब कि अभी हों। समझते हैं यह ब्राह्मण लोग तन मन धन से बाबा की श्रीमत पर चलते हैं। यह ब्राह्मण जिस्मानी यात्रा पर ले जाते हैं। यह तुम्हारी है रूहानी यात्रा। तुम्हारी यात्रा कितनी मीठी है। जिस्मानी यात्राएं ढेर हैं, गुरु लोग भी ढेर हैं, सबको गुरु कह देते हैं, परंतु शिव बाबा को कोई जानते नहीं। बाबा कहते, तुम ही ब्राह्मण ब्रह्मा द्वारा वर्षा लेते हो शिव बाबा से। तुम वहां आते हो तो फर्स्ट फट से पूछता हूँ, किसके पास आए हो? बुद्धि में है यह शिव बाबा का लोन लिया हुआ रथ है। हम उनके पास आते हैं, सगाई ब्राह्मण लोग कराते हैं, परंतु कनेक्शन सजनी और साजन का आपस में होता है, ना कि सगाई कराने वाले ब्राह्मण से। ऐसे ही बाबा कहते तुम्हें ब्रह्मा दलाल है, ब्रह्मा को याद नहीं करना है, याद करना है एक शिव बाबा को, क्योंकि वही हम सजनियों का साजन है। तो साजन को याद कर पावन बनना है। बाबा कहते मम्मा बाबा आकर तुम बच्चों को मुरली सुनाते हैं। बाबा कहते बहुत ऐसे बच्चे हैं जिनकी भ्रकुटी के बीच बैठ मैं मुरली चलाता हूँ, कल्याण करने अर्थ कोई को साक्षात्कार कराने, मुरली सुनाने, कोई का कल्याण करने के लिए आता हूँ। ब्राह्मणियों में इतनी ताकत नहीं, जानता हूँ इनको यह ब्राह्मणी उठा नहीं सकेगी, तो मैं ऐसा तीर लगाता हूँ जो वह ब्राह्मणी से भी तीखे चले जाएं। ब्राह्मणी समझती हैं इनको हमने तैयार किया है, इन्हें हमने समझाया है। इसी को बाबा कहते देह अभिमान कहा जाता है। वास्तव में यह है अहंकार। तो ऐसा अहंकार बाबा कहते नहीं आना चाहिए। सब कुछ करने वाला एक करावनहार बाप शिव है। यहाँ तो तुमको कहते हैं बाबा को याद करो, कनेक्शन शिव बाबा से होना चाहिए। यह तो बीच में दलाल है, इनको उसका एवजा मिल जाता है। बाप ही आकर बच्चों को गुलगुल बनाते हैं, गटर से निकालते हैं, फिर प्रतिज्ञा भी करते हैं हम कभी पतित नहीं बनेंगे। बाप कहते हैं गोद लेकर फिर काला मुंह नहीं करना, अगर किया तो कुल कलंकित बन पड़ेंगे। हारने से उस्ताद का नाम बदनाम हो जाएगा, माया से हारे तो पद भ्रष्ट हो जा-, हो जाएगा। और कोई सन्यासी आदि ऐसी बातें नहीं सिखलाते कि पवित्र बनो। कोई कहता एक मास में विकार में जाओ, कोई कहते छह मास में जाओ, कोई तो बहुत बाबा कहते अजामिल होते हैं। बाबा ने तो बहुत गुरु किए हुए हैं, वह ऐसे कभी नहीं कहेंगे कि पवित्र बनो। समझते हैं हम ही नहीं रह सकते, सेंसुअल जो होगा वह झट से कहेगा और सेंसिबल जो होगा वह झट से कहेगा कि तुम पवित्र नहीं रहते तो हमसे क्यों कहते हो। एक बाप ही है पवित्रता का सागर, वही आकर हमें पवित्र बनाकर पवित्र दुनिया का मालिक बनाते हैं। बाबा ने आज हम बच्चों को वरदान दिया। वरदान में बाबा बोले, अमृत बेले तीन बिंदियों का तिलक लगाने वाले क्यों क्या की हलचल से मुक्त अचल अडोल बनो। अमृत बेले तीन बिंदियों का तिलक लगाने वाले क्यों क्या की हलचल से मुक्त अचल अडोल बनो। आज बाबा हम बच्चों को अचल अडोल बना रहे हैं और श्रीमत दे रहे हैं कि अचल अडोल बनने के लिए तीन बिंदियों का तिलक लगाओ, जिससे क्या क्यों कैसे ऐसे वैसे के प्रश्न से उपराम रहोगे। अर्थात बाबा ने हम बच्चों को संगम पर जो आदि मध्य अंत का ज्ञान सुनाया है, उस ज्ञान के आधार पर बाबा कहते ड्रामा में जो हो रहा है, जो हुआ है और जो होने वाला है, सब कल्याणकारी है, नथिंग न्यू है, कल्प कल्प होता आया है। तो तुम बच्चों को अचल अडोल रहना है, कोई भी परिस्थिति आए हलचल में नहीं आना है, क्योंकि तुम एक आत्मा हो। जब तुम खुद को आत्मा अनुभव करते तो इस पांच तत्वों की दुनिया से उपराम हो जाते। तो तुम निराकार बिंदी आत्मा और बाप भी <coughs> अर्थात परमात्मा पिता भी निराकार बिंदी, तो उस बिंदी को याद रखोगे। तो ऐसे सर्वशक्तिमान पिता की याद में रहकर कैसी भी परिस्थिति हो, कैसा भी आत्मा का व्यवहार हो, सर्व पर विजय प्राप्त हो जाएगी। तो खुद को बिंदी समझना, पिता परमात्मा को बिंदी समझना और ड्रामा बिंदी समझकर उस पर फुल स्टॉप बिंदी लगा देना और अपने लक्ष्य को स्मृति में रक्ष लक्षण धारण करते जाना। बाबा कहते यही अचल अडोल रहने की विधि है। तो सुबह सुबह अमृत बेले तीन बिंदियों का तिलक लगाकर दिन भर इसी स्मृति में रहना। तो बाबा कहते निर्भय अचल अडोल स्वतः बन जाओगे और हर्षित मुख रहोगे। स्लोगन में बाबा बोले, परिवर्तन शक्ति द्वारा व्यर्थ संकल्पों के बहाव का फोर्स समाप्त कर दो तो समर्थ बन जाएंगे। परिवर्तन शक्ति द्वारा व्यर्थ संकल्पों के बहाव का फोर्स समाप्त कर दो तो समर्थ बन जाएंगे।
परिवर्तन शक्ति अर्थात वह ज्ञान जो बाबा आकर हमारे संस्कारों का परिवर्तन कराते हैं, वह श्रीमत जिसके आधार पर हम परिवर्तन होते हैं। तो बाबा कहते ऐसे ज्ञान के मनन चिंतन में रहो, ऐसी श्रीमत को स्मृति में रखो कि व्यर्थ से मुक्त रह सको। परिवर्तन की शक्ति अर्थात बाबा की श्रीमत, बाबा का ज्ञान, बाबा के गुण, बाबा की शक्तियां, उन्हें जितना जितना स्मृति में रखोगे, जितना जितना उनका मनन चिंतन करोगे, जितना जितना उनका प्रयोग करोगे, उतना व्यर्थ से स्वतः और सहज मुक्त हो जाओगे। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।